डॉक्टर मोती प्रकाश जोही लेख सिंधी लिपिय बाबत तमी मुधन्दा अशोप चंचलाणिय जे आवास में भाव हेमन खंडाला वारेजा लेख मा हिंद्वासिय में पढ़न दो रहेवा हैं मुखे न महापुर्शलाय वडी इज़त आदु रहे आई मासंदस अभ्यास आई खोजना जो शाय का हैं पर मुखे कढ़ें कढ़ें ये लगन दो आए किन लेखन में मुसिल्मान जे जादतन वीचारन आई अकीदन माँ खुशना है ये बखन दो आए ता उही असांजी मुसिल्मान जे जवाबदा रहें मुसिल्दस बावी जून बाहजार चोड़ां जी हिंदु आसिय में छपिल लेखब पढ़े वाहे जह में हुन सिंध मुसिल्मान जे घणाई जे कारन जा सबब बे बुधाया हैं पचाड़िये में सिंधी बोलिए जे देवनागिरी लिपये जे हकमेई हो लिक्या है हेक़ अंग्रेजी अमलदार जो देवनागिरी जे फायदे में रायो डिह भावब वहें जो रायो लिनुआ है काश अगर ये थे हाँ ता सिंधिये जो आइंदा रोशन सुरक्षित हुजे हाँ मां हिंदू आयां हिंदू होनते मुखें फखुरा है मां मुसल्मान जे घणाई जे कारणन खे पासी रो रखी फकत लिपिये जे स्वालते देवनागिरी लिपि सिंधिये ते मढण निस्बत का सफाई जो इरादो रखा थो जड़े सिंधि हिंदू लड़ पलाण करे हिंदू में थाई का थ्यन आये पहंजिन रोज मरह जों घुर जों पूरियों करण में सरगरदान हुआ तरहें पंजा सठ मानन पाण में गड़ जी सिंधि लिपिये खे देवनागरी करण जो फैसलों कयो सो चाइज हो मां सिंधिन खे कोम मन्यात हो कोम उआ हे जेंखे पहंजियों जागराफ यहदूं देश पहंजी बोली पहंजी सभ्यता संस्कृती कल्ला फन संगीत संसकार आचार वहवार रीतूं रस्मों हुजन जेंजी आदम शुमारी क्रोणन में हुजे तहेंजी किस्मत जो फैसलो फकत यह पंजहा सठ मानू कन सो निहायत तकडो बे जवाबदारी वारो हो दलील यह डिना व्यात दलील नंबर पहर्यों सिंध जी असली लिप्पी देवनागरी हुई भाई जेकरें सिंधी देवनागरी लिप्य में लिखी वेंदी हुई तह मोंजे दड़े ते उक्रेल लिखावटूं छा देवनागरी में हुई हुई उनने लिप्ये खेट डेसी फर करणजियों कोशिशयों अन्या जारी हैं ऐसी मोंजे दड़े जा वारस आई हुई हैं फखुर करना हुई हुई अंग्रेजन सिंध अरणासाव टेताली ईसीय में फतह कई जन्हें मीरंजी हुकूमत हुई जिन जी सरकारी बोली फारसी हुई उननवट मुनशी गिरिय लाए हिंदू हुंदा हुआ जेके फारसीय में हिसाब किताब लिखनदा हुआ लिखपढब फारसीय में कनदा हुआ शाह अब्दुल्लतिफ भिटाई जो कलाम जेको कातबन हथा खरन में लिख्यो सो गंज में सिंधिये में लिखेला है गंज सिंधी लहजे में आहे जेका उनवक्त जी मरोज चालोर बोली आहे एं शाह साहब जो जनम सोरह साओ उनानवे इसीदे में थियो याने अंग्रेजन जी अचणखां अग दलील नमबर बह देवनाग्री जे फायदे में इये प्चय विवाहे ता हाने हिंद में आया हिँ आये उते जी बोली हिंदी आहे जेका हसान जा बारब लाजमी तोर पढ़न था तपोई सिंधी बार जेके अगेई हिंदी जानन था से सिंधी लिपिय जो बोज छोखनन इते मा यो बुधैन चाहया थो तप सिंधी लिपिय खे अरबी लिपि चावण गलत आहे छोजो अरबिय में बावंजा अखरना हिं जेके सिंधी में आहिं आये बावंजा अखरन जे आयोटा सबब सिंधी पहंजी बोलिय में कहडीब बोलिय जो उचार सहुलत सां करे सगन था दलील नमबर टे इहोत सिंधी लिपी कम मान सां असी बियुन जातिन खां अलग थी विंदा सी असांखे उन्हन में जजब थी वजण खपी तपोई भावरो डखन हिंदुस्तान जूं तेलगू तमिल मल्यालम बोलियूं गालाईंदर हिंदी लिपी न अपनाए जेकने हिंद में हिंदी थी रही सगन था तपोई सिंधी चोन था रही सगन काका साहब कालिल कर जो को मरेठी गुजराती जो विद्वान हो तेहें हिक अखिल भारत सिंधी बोलिये साहित समिलन जे मोके ते सिंधी लेखकन तैलिमदारन के सलहरिनी सिंधी बोलिये के हाने देवनागरी लिपी अपनाएं खपे तड़े हिकले का काउंस स्वाल पुछो तपोई गुजरातीब की नखरन के छडे देवनागरी वांगु रहे तउनके मतां हिकली के डिनसां देवनागरी लिपी करनलाएं अवां त्यारायो दलील नमबर चोथो अरबी याने सिंधी लिपी मुसल्मान की बोली आहे यहो दलील उनन निनों जेके समझना हुआ तैसी हिंद में आयल हिंदु आहें काब बोली कोम जी बोली थिंदिया हे या धर में दीने जी बोली बोली देश जो वर्सो थिंदिया हे उनजा गलाईंदर हर मजब जातिंदा हें मा घानी उपटार में नवन्य हाने फकत सिंधी लिपी खे देवनागरी करण सबब किन हानिंते मुख्तसिर लिखंदुस हानी नमबर पहरी जिते जिते देवनागरी लिपी में सिंधी लिखनलाए इसकूल खुली व्या हें उते हाने सिंधी पढ़ाई न थी वजे सिंधी लिपियवारन स्कूलन और देवनागरी लिपियवारन के इहों अंदेशों इन परपक हुई तपढ़ाईये जो माध्यम हिंदी थी विवाहे महराश्या, राजस्तान, गुझरात, एं जिते सिंधी स्कूल बर्पाथ है, उते सवाय गुझरात जे हिक बिन स्कूलन में सिंधी पढ़ाई वगजे थी यूपी, बिहार, मध्य परदेश में तर सिंधी है जो वहय पोई कोन है आदिपुर याने गुजरात में इंडियन इंस्टिटीट आफ सिंधौला जीखे साधु हीरानन नवल राए अंग्रेजी माध्यम जोई हिक विस्कूल आए जैमे सिंधी लीपे में नहें दर्जेताई हिक विशह तोर सिंधी पढ़ाई विंदिया हे हाणी नमबर बै खासतोर घरन ऐएं पाडे अडे में सिंधी जालू चाहे मर्दब हाने हिंदी कहलाए रहा हो हाणी नमबर टे सिंधी बोलियाते मकानी राजन जी बोलिया जो असरवन्य थो विदह विदन्धो सिंधी लफजन बदरां, हाने उन्हन बोलीं जे वाय पे जो जोर वधी विवा है, मुँ सादू विरानन्द नवल राय अकेडमिय जे डहे दर जे जे सिंधी सिखंदर बारखां पुछो, तो यार इसकुल मा वनी श्याम जो छाकंद वाहीं, जवाब नहीं, रम्मान वेंद आयां, खेस सिंधी लफज रांद चवण ब कोन आयो, हानी नमबर चार, असाँ जा बार हाने सिंधी ब, ज, ग, न, ड, ख वगेर जडा लफज दुरुस्त गलाए न था सखन, बार खे चवणद बार, जिब खे चवणद जिब, मुंग खे चवणद मुन्य, उन्य खे उज, गाल खे चवणद गाल, खबर खे चवणद खबर, डंद खे चवणद दंद, न, फगत असाँ बोलिये जो निजपनों, आएं असलत विन्याय रहा हीं, पर हिंदी खे ब बिगाड़े रहा हीं, एन सी पी एसल, याने नेशनल काउंसिल फार प्रोमोशन आफ सिंधी लिंग्वेज जे मौझूद है वाइस शेर्मेन श्री रमेश वरलयानी है, एक शक्सी गड़जानी में सलहा दिनी, तजकरें असी सिंधी बोलिये जे, आ, ए, उ, जे मातराउन के चंबड़ी पाउंदा सीं, तजसी बोलिये बचाएं न सकंदा सीं, उन्हा मिसाल दिनों त श्री एन जे माखी जानी जानी है जो किताब 52 अखरी विखट्यों अचोता सिंधी सिख्वों पड़ेवा है, हुनसाहब निहायत महनत करे, बोलिये न लिप्ये बाबत, निहायत कारायतियों आँ जरूरी गालियों लिक्षियों हैं, जेके सिंधी बोलिये आँ वाधारे न न हो जे। एच्छा नकाई वाहे सो हिक नियाएत वलो स्वाला हे। हाने ता हालत यहाँ बाहेत च्छाकान ता सिंधी सजी दुनिया में ट्रेल पखड़ लाहें। हेन तकनी की जुग में कंप्यूटर असांजे लिख पड़ खत किताबं जो वलो वसीलो बन जी वाहे। इनकरे किन सजनन उनजा फायदा वठन लाहे सिंधी बोली लाहेत अच्छा पर अब यूँ बोलियूँ बे रोमन लिप्ये में आननजी कोशिशों थी रही हैं। इनसलसले में एहमदाबाद में साल बहजार यारा धारे सिंधु भवन में एक कांफरंस यांगर जानी कई वेई। जिते रोमन लिप्ये सिंधी लिखन जी हिमायत कई वेई हुई। शाहद उनके रूपायती शिकिल याने स्टेंडरडाइज करन जो फैसलो कयो हो उह कम जा हैं। लिप्य देवनागरी करन जो फैसलो तो थोरनी सुजान लेखकन यां तैलीम दानन कयोब तो उहा जरूरी गाल खाउन किये विसरी वेई। यहो मसलो जियें जो तियें पिवाहे। आदिपुर जी सिंधालाजी लेबरेरिय में हियर जेकड़े टीह हजार किताब है ता मिलन जे करे लिख्याविया हिन तके इनामन इक्रामन लाय लिख्याविया हिन या थोक खरीदिये जे लालच में लिख्याविया हिन एं मंजिन मयार नजहड़वाहे। किताब मुफ्त में लेबरेरिन संस्ताउन या इस्कूलन में मुक्लिया विन्दा हिन एं रद्य में सिंधी लिखन्द रखे आजादी मिली वे याहे हिक कोई लेखक पहंजे किताब में साग्योई लफ्स अलग-अलग नमुने में लिखे थो भाव हेमन हिक न्यायत अभ्यासी ऐ देरी नो शक्सा है चाहू इहो नेक कम हत में खणदो देवनागरिय खे रूपाय ते ढंग जो कम संस्ता कंदी जेका भाशा विग्यानिन विद्वानन तैलीमदानन जी गरजानी समेलन कानफरंस को ठाए खणी आएं को पको फिसलो करे जेको सबनी के कबूल पवे भाव मा एहड़े डियां जे इंदिजार में आयां अलबत एक वड़ो अंदेशो यू आहे तासी सि सिंधी हुंदेब सिंधुखां कट जी वेंदासी आएं कोम होनजी हैस्यत हमेशे लाए विज्याए चलींदासी दुनिया जी तारीख में मोंजे दड़े जे सभेता जा वारिस सरया नवारा सिंधी डॉक्टर मोधी प्रकाश जो ही लेख सिंधी लिपिय बावत तमी बुधी रहा हुआ अशोक चंचलानिया जे आवाज में बुल्चर में कते संचलानिया टो यिछ बावत अновची देला